नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं खास पेशकश भारत भाग्य कुंडली और मैं हूं आपके साथ Shailendra Pandey. तमाम दर्शकों को, तमाम देशवासियों को भारत के स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाओं के साथ अपने इस विशेष पेशकश की शुरुआत करेंगे। भारत ने अपनी स्वतंत्रता के इकहत्तर वर्ष पूरे कर लिए हैं और इन इकहत्तर सालों के पूरा होने के बाद बहुत सारे सवाल हमारे जेहन में आ रहे हैं। ज्योतिष उन सवालों का जवाब कैसे देता है, ज्योतिष भारत के आने वाले समय के बारे में क्या जानता है और क्या बताता है, आज इस विषय पर बात करेंगे। बात करेंगे उन सवालों की जो आपके दिमाग में हैं, जवाब देंगे उनके जिन सवालों को लेकर अक्सर आप परेशान होते हैं और चाहते हैं कि अपने आने वाले समय को जान सकें, अपने देश के समय को जान सकें। तो चलिए पहले सवाल पर चलते हैं और जानते हैं कि पहला सवाल क्या है।
क्या है भारत की कुंडली की खास बातें?
देखिए, अगर हम भारतवर्ष की कुंडली की बात करें और इसकी खास बात की बात करें तो स्वतंत्र भारत की जो कुंडली बनती है, भारत जब स्वतंत्र हुआ, गुलामी से आजाद हुआ, तो वो दिन था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मध्यरात्रि का समय था। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मध्यरात्रि में भारत आजाद हुआ। अब जो उस समय की कुंडली बनती है उसमें लग्न बनता है वृषभ और राशि बनती है कर्क। चंद्रमा का प्रिय लग्न है वृषभ लग्न और चंद्रमा की अपनी राशि है इसमें कर्क, यानी लग्न स्थिर है और राशि जो है वो मूवमेंटल है, वो चलित राशि है, चलने वाली राशि है। जन्म नक्षत्र जो भारत का है, स्वतंत्र भारत का है, वो पुष्य नक्षत्र है और ये शनि का नक्षत्र है। अगर आप भारतवर्ष की कुंडली बना करके देखें तो तीसरे भाव में बड़े सारे ग्रह भारतवर्ष की कुंडली में विद्यमान हैं। वहां सूर्य है, वहां बुध है, वहां चंद्र है, शनि है, शुक्र है, बड़े सारे ग्रह कुंडली के तीसरे भाव में विद्यमान हैं। अब बहुत सारे ग्रह जब किसी एक खाने में पहुंच जाते हैं, खासतौर से तीसरे खाने में, तीसरा खाना जो है ना, तीसरा भाव जो है वो पराक्रम का भाव है और वहां पर बहुत सारे ग्रहों के होने की वजह से कुछ पॉजिटिव ग्रह हैं, कुछ निगेटिव ग्रह हैं, इस वजह से बड़े सारे उतार चढ़ाव की संभावना भी बन गई। लेकिन स्थिर लग्न है, याद रखिए, जो लग्न है वो स्थिर है, वृषभ लग्न है, फिक्स लग्न है। तो जब लग्न स्थिर होता है तो अमूमन जीवन में स्टेबिलिटी आ जाती है, जीवन स्टेबल हो जाता है। स्थिर लग्न होने की वजह से और शनि की कृपा भी है, शनि कुंडली के तीसरे खाने में है, नवम भाव को जो कि उसका अपना भाव है उसको देख रहा है, और भारत का जन्म नक्षत्र भी पुष्य है जो कि शनि का नक्षत्र है, तो शनि की विशेष कृपा है और वृषभ लग्न में शनि बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
शनि की कृपा होने की वजह से और स्थिर लग्न होने की वजह से भारतवर्ष अखंड बना रहा। तमाम बाधाओं के बावजूद पिछले इकहत्तर साल के इतिहास को अगर देखें तो ऐसा नहीं है कि भारत के जीवन में समस्याएं नहीं आई या भारत के वासियों के लोगों के जीवन में दिक्कतें नहीं आई, बिल्कुल आई, लेकिन तमाम मुश्किलों के बावजूद भारत और भारतवासी एक बने रहे। कुंडली की जो मुश्किल है ना, वो दूसरे भाव में मंगल है। अब मंगल का मतलब क्या है? मंगल का मतलब होता है हिंसा, मंगल का मतलब होता है निरंकुशता, किसी की बात न मानना, एंटी लोकतंत्र है। अगर लोकतंत्र का मालिक शनि है तो मंगल जो है वो निरंकुशता का मालिक है, कुंडली के दूसरे खाने में बैठा हुआ है। यानी इनहेरिटेंस में जो आपको मिल रहा है, आपके पड़ोसी मिल रहे हैं, आपको संसाधन मिल रहे हैं, ये तमाम चीजें जो आपको मिल रही हैं स्वतंत्रता के साथ, उनके साथ आपका कोरिलेशन कैसा है? तो पड़ोसी जो मिले वो बड़े सही नहीं मिले, दूसरे खाने में मंगल पहुंच गया, इसलिए पड़ोसी देशों के साथ तनाव रहा और युद्ध जैसी स्थितियां बार बार बनती रहीं, युद्ध हुए भी, और आजकल तो बॉर्डर पे छद्म युद्ध तो निरंतर चलते ही रहते हैं। लेकिन भारत का अपने पड़ोसियों के साथ जो मामला था, पड़ोसियों की अच्छी स्थिति की न होने की वजह से भारत के साथ संबंध बहुत अच्छे नहीं रहे। अब उसमें एक प्लस बात यह हो गई कि छठवें भाव में, कुंडली के छठवें खाने में बृहस्पति बैठ गया और बृहस्पति की दृष्टि पहुंच गई मंगल के ऊपर। इसीलिए पड़ोसियों ने कितना भी उपद्रव क्यों नहीं किया, वो भारत को नुकसान बहुत ज्यादा नहीं पहुंचा पाए। मंगल ने पड़ोसियों के साथ संबंध तो खराब किए, लेकिन उसका भारत की पर्सनैलिटी पर, व्यक्तित्व पर बहुत असर नहीं पड़ा, क्योंकि गुरु की जो दृष्टि मंगल के ऊपर पड़ रही है, ये कहीं ना कहीं पड़ोसियों की ताकत को डाउन कर रही है और भारत को सुरक्षात्मक स्थिति में ला रही है, भारत को बचा रही है। ये प्रोटेक्टिव दृष्टि है बृहस्पति के कुंडली के छठे खाने में बैठकर। लेकिन अगर ओवरऑल कहें, कुल मिला जुला कर कहें, तो भारतवर्ष की कुंडली का जो प्राण है ना, वो शनि है। और शनि जब किसी कुंडली का प्राण होता है तो दो चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। एक होता है न्याय, जिसको लोकतंत्र भी कहते हैं। भारत में लोकतंत्र हमेशा मजबूत रहेगा, चाहे आप कुछ भी कर लें। और दूसरी बात, शनि माने जनता का कल्याण, जनता की भलाई। तो शनि ऐसी स्थितियां पैदा करेगा जिससे लॉन्ग टर्म में आगे चल करके जनता का कल्याण होगा, जनता की भलाई होगी, इस बात की संभावना भी निश्चित रूप से बनती है। तो भारतवर्ष की जो कुंडली है, अगर उसकी खास बात देखें तो बड़ी सारी खास बातें हैं जो मैंने आपको बताई, लेकिन याद रखिए उन खास बातों में शनि का रोल सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है।
अब आते हैं अपने दूसरे सवाल पर, जिसके बारे में आपके मन में अक्सर सवाल आते रहते होंगे।
भारत की समस्याओं के लिए कौन है जिम्मेदार?
अक्सर लोग ये सोचते हैं कि भारत की जब कुंडली बनाई गई और भारत जब आजाद हुआ तो स्वतंत्रता का जो समय चुना गया था वो गलत था। ऐसी कुंडली बन गई कि भारत हमेशा मुश्किल में ही रहा। ऐसी समस्याएं पैदा हो गई जिसमें भारत को आर्थिक, मानसिक, शारीरिक हर तरह की दिक्कतें परेशान करती रही। तो क्या वाकई में जो कुंडली बनाई गई थी भारत की या जो दिन चुना गया था, क्या वाकई में वो गलत था? क्या वाकई में वो निगेटिव था? ऐसा था क्या? देखिए, ऐसा था नहीं। जिस समय भारत आजाद हुआ पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, फिफ्टींथ अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, भारतवर्ष की कुंडली उस समय के हिसाब से सर्वश्रेष्ठ कुंडली चुनी गई थी। अगर उस समय के ग्रहों के आंकड़े को आप देखें तो इससे बेहतर ग्रह दशाएं चुनी नहीं जा सकती हैं। अगर आप कोई और लग्न चुनते तो हो सकता है दिक्कतें पैदा होती। कर्क लगन चुनते तो शायद भारत अक्षुण्ण नहीं रहता, भारत में मूवमेंट बहुत सारे होते। मिथुन लगन चुनते तो मंगल लग्न में होता, भारत हिंसा के जाल में डूब जाता। इसीलिए जो लग्न चुना गया, जो टाइमिंग चुनी गई, वो बड़ी सही चुनी गई और इसको शनि प्रधान बनाया गया। शनि प्रधान समय इसलिए चुना गया ताकि लोकतंत्र मजबूत हो। और भारत में आप देखिए कि लोकतंत्र हमेशा मजबूत रहा है। इमरजेंसी के समय में भी लोगों ने इसके विरोध में आवाजें उठाई थी इमरजेंसी के खिलाफ। यानी लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए एक नहीं एक हजार हाथ उठे ताकि निरंकुश शासन यहां पर पैदा ना हो सके। प्रयास करके ऐसी स्थिति चुनी गई जिससे शनि और बृहस्पति बेहतर रहें। अब शनि बेहतर होगा तो लोकतंत्र मजबूत होगा और बृहस्पति बेहतर होगा तो ईश्वर की कृपा बनी रहेगी, या लोगों के अंदर एक सद्भाव बना रहेगा, लोगों के अंदर एक अटैचमेंट बना रहेगा, और वो पार्ट यहां पर चुना गया। आप देखिए, अगर पिछले इकहत्तर सालों में तो ऐसा नहीं है कि भारत ने तरक्की नहीं की है। अगर जन्म समय खराब होता तो भारत तरक्की नहीं कर पाता, लेकिन जन्म समय ठीक था। इसीलिए आप देखें कि भारत ने खाद्य पदार्थ के मामले में, टेक्नोलॉजी के मामले में, उद्योगों के मामले में काफी उन्नति की है और बहुत सारे मामलों में भारत आत्मनिर्भर भी हुआ है, अपने दम पर देश दुनिया के साथ खड़ा हो गया है। सौंदर्य प्रतियोगिताओं से लेकर खेल के मैदान तक हमने, हमारे देश ने अपना लोहा मनवाया है। और कला का क्षेत्र हो, संगीत का क्षेत्र हो, साहित्य का क्षेत्र हो, भारत ने अपना लोहा मनवाया है, अपनी ताकत पूरी देश दुनिया को दिखाई है और ये बताया है कि हमारा भी वजूद है, हमारा भी अस्तित्व है और हमने हर क्षेत्र में अपने झंडे गाड़े हैं।
यानी ऐसा नहीं है कि भारत ने उन्नति नहीं की है, कुल मिला जुलाकर हर क्षेत्र में अगर आप देखें तो भारत लगातार उन्नति कर रहा है और समय के साथ साथ यहां के लोग भी जिम्मेदार हो रहे हैं। वर्तमान में आप देखें कि सफाई को लेकर एक राष्ट्रीय धुन जैसी पैदा हो गई है और हम सब लोग सफाई के लिए पहले की तुलना में ज्यादा जिम्मेदार हो रहे हैं, पर्यावरण के लिए ज्यादा जिम्मेदार हो रहे हैं। यानी जिम्मेदारी का भाव हमारे अंदर, हमारे देश के लोगों के अंदर काफी मात्रा में धीरे धीरे आ रहा है और इसकी वजह से भारत लगातार उन्नति कर रहा है और आने वाले वर्षों में भी ये उन्नति करता चलेगा। इसलिए आप ये नहीं कह सकते कि भारत का जो जन्म समय है, जिस समय भारत को आजाद कराया गया, वो टाइमिंग गलत थी। वो टाइमिंग बिल्कुल भी गलत नहीं थी। और दूसरी बात याद रखिए कि अगर ग्रहों को ही सब चीजों के लिए जिम्मेदार ठहराते हैं तो ये मान के चलिए कि ग्रह आपके देश के बहुत अच्छे हैं, जिसमें सफलता अवश्य मिलेगी आने वाले वक्त में। अब एक प्रश्न और पैदा होता है, बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है और यह प्रश्न आमतौर पर हर हिंदुस्तानी दूसरे हिंदुस्तानी से पूछता है। क्या है आखिर सवाल नंबर तीन?
कब और कैसे संभव है भारत की परेशानियों का अंत?
देखिए, अक्सर मन में ये बात आती है कि क्या भारत की जो परेशानियां हैं, हर देश की अपनी परेशानियां हैं, भारतवर्ष की अपनी परेशानियां हैं, क्या कभी इन परेशानियों का अंत होगा? क्या ये परेशानियां कभी खत्म होंगी या ऐसे ही चलती रहेंगी? देखिए, वर्तमान में भारत की कुंडली अगर हम बना करके देखें, वृषभ लग्न कर्क राशि की कुंडली, और वर्तमान में भारत की कुंडली में चंद्र में बृहस्पति की दशा चल रही है, चंद्रमा की महादशा और बृहस्पति की अंतर्दशा। इस दशा को आप बहुत अच्छा नहीं कह सकते। अगर हम वर्तमान समय की बात करें तो चंद्र की महादशा में जो गुरु की अंतर्दशा है ये बहुत अच्छी नहीं है और ये दशा आपको मिले जुले परिणाम देगी। कुछ मामलों में बड़े अच्छे परिणाम मिलेंगे और कुछ मामलों में गड़बड़ परिणाम मिलेंगे, यानी कुछ अच्छा कुछ बुरा। अगर हम चंद्र में गुरु की दशा को देखें जो एक साल तक तकरीबन चलने वाली है, तो इस दशा में राजनैतिक रूप से बड़े सारे परिवर्तन होंगे। पॉलिटिकली इस देश में बड़े सारे परिवर्तन होंगे, चाहे वो राजनीतिक दलों का सवाल हो, चाहे वो चुनाव प्रक्रिया का सवाल हो, राजनीतिक दलों के गठन का सवाल हो या राजनीतिक दलों के नेतृत्व का सवाल हो, राजनीतिक रूप से बड़े सारे परिवर्तन होंगे। पड़ोसी देशों के साथ संबंधों में थोड़ी दिक्कत होगी। छठे खाने में गुरु बैठा हुआ है, शत्रु भाव है और शत्रु भाव में बैठे हुए ग्रह की दशा में शत्रु भाव थोड़ा प्रबल हो जाता है अमूमन।
इसीलिए पड़ोसी देशों के साथ संबंधों में दिक्कत हो सकती है, पड़ोसी देशों के साथ टसल थोड़ी बढ़ सकती है। हालांकि शिक्षा का मामला अगर देखें और शैक्षणिक संस्थान का अगर मामला देखें तो वहां पर समस्या बढ़ सकती है। तमाम नई तरह की योजनाएं शिक्षा के लिए और शैक्षणिक संस्थानों के लिए आ सकती हैं, जिसमें शैक्षणिक संस्थानों में भी दिक्कत होगी और शिक्षा के तरीकों में भी दिक्कत आ सकती है। इस बात की संभावना बनती है। हो सकता है कि छठे भाव में बैठे हुए गुरु की वजह से किसी खास तरह की बीमारी भी इस देश को अपने चपेटे में ले, खासतौर से पूर्वी इलाकों को, जो नॉर्थ ईस्ट के या ईस्टर्न बेल्ट हैं, वहां पर खास तरह की बीमारी की संभावना भी बनती है। इस बात की संभावना भी जरूर बनती है। अच्छी बात यह है कि तमाम मुश्किलों के बावजूद अपना देश आर्थिक रूप से सुदृढ़ होगा, आर्थिक रूप से मजबूत होगा। हालांकि नियम बड़े सख्त होंगे। नियम सरकार की तरफ से, प्रशासन की तरफ से थोड़े तगड़े बनाए जाएंगे, बट अपना देश, अपना राष्ट्र निश्चित रूप से मजबूत होगा। मुश्किलें तो आएंगी, इसमें दो राय नहीं है बृहस्पति की अंतर्दशा में, लेकिन हर तरह की समस्या को देश आसानी से हल कर पाएगा। इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है कि आने वाला जो समय है, आने वाला जो दौर है, वो थोड़ा मुश्किल दौर है। लेकिन अच्छी बात यह है कि ग्रहों के इंडिकेशंस ऐसे हैं, ग्रहों की सूचनाएं ऐसी हैं कि वो आने वाले समय की मुश्किलों को निश्चित रूप से दूर कर पाएगा अपना ये देश, अपना ये राष्ट्र। अब एक प्रश्न और पैदा होता है।
भारत के सामने आगे और क्या-क्या चुनौतियां आ सकती हैं?
देखिए, अगर हम आने वाले वक्त की बात करें तो छठवें भाव में बृहस्पति बैठा है और उसी बृहस्पति की दशा है, इसलिए इसमें बड़े सारे परिवर्तन होंगे, बड़े सारे बदलाव होंगे। जो इस देश में बड़ी सारी छोटी छोटी पार्टियां एकदम से पैदा हो गई हैं, एकदम से जन्म ले लिया है, इन क्षेत्रीय दलों के लिए समस्या का समय हो सकता है। हो सकता है कि क्षेत्रीय दलों के अस्तित्व को नुकसान हो या क्षेत्रीय दल बड़े दलों के साथ मिल जाएं और एक नई तरह की राजनीति की शुरुआत हो। हालांकि जो बड़ी पार्टियां हैं देश की, भारतीय जनता पार्टी है और कांग्रेस पार्टी है और कम्युनिस्ट पार्टी है, जो बड़ी पार्टियां हैं उनको लाभ हो सकता है। क्षेत्रीय दलों के लिए लाभ का बहुत अच्छा समय नहीं दिख रहा है। मार्च दो हज़ार उन्नीस से जुलाई दो हज़ार उन्नीस का जो समय है वो देश के लिए काफी महत्वपूर्ण होगा। मामला राजनैतिक हो चाहे मामला सामाजिक हो, इस समय देश में बड़े बदलाव की संभावना दिखाई दे रही है। यानी मार्च से लेके जुलाई दो हज़ार उन्नीस का जो समय है वो देश में बड़े परिवर्तन की सूचना दे रहा है और ये परिवर्तन काफी महत्वपूर्ण होगा, काफी इंपॉर्टेंट होगा। इस समय में देश को अंतर्राष्ट्रीय पटल पर सम्मान भी मिल सकता है। हो सकता है कि भारतवर्ष किसी ऐसी स्थिति में पहुंचे जिससे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमारे देश को, हमारे राष्ट्र को ख्याति मिले।
दो हज़ार अठारह के सितंबर और अक्टूबर के महीने में किसी राजनेता का निधन हो सकता है, ये बहुत अच्छी सूचना नहीं है। और किसी ऐसे महान राजनेता का निधन हो सकता है जिसके निधन से हमारे देश को, हमारे राष्ट्र को क्षति हो सकती है, इस बात की संभावना भी बनती है। तो राजनेताओं को अपने स्वास्थ्य का और अपनी सुरक्षा का बहुत ध्यान देना जरूरी है। अब अंतिम सवाल जानते हैं, और ये सवाल बचपन से लोग कहते हैं कि ऐसा होगा, ऐसा जरूर होगा, हमारे देश के अंदर वो काबिलियत है कि हम ऐसा कर पाएंगे। वो सवाल क्या है सुन लीजिए।
क्या भारत विश्व गुरु बनेगा?
देखिए, अगर हम विश्वगुरु की बात करें तो एक समय जरूर था जब भारत ने पूरे विश्व को शून्य दिया था, जब भारत ने दशमलव दिया था, जब भारत ने तमाम तरह की यांत्रिक और गणना की पद्धतियां दी थी, तमाम तरह की कला, संस्कृति और साहित्य का वरदान पूरी दुनिया को दिया था। क्या आने वाले समय में भारत विश्वगुरु बनेगा? देखिए, चंद्र में बृहस्पति की दशा में यह बात तो जरूर है कि भारत में ऐसी चीजें सामने आएंगी जिस पर दुनिया वाह वाह करेगी, और ये अगले एक साल में संभव है कि भारत में कोई ऐसा आविष्कार निकले या कोई ऐसा पुरुष या कोई ऐसी स्त्री या कोई ऐसा व्यक्ति सामने आए जिसकी वजह से भारत का सर ऊंचा उठे, जिसकी वजह से हमारा देश तरक्की करे। लेकिन ज्यादा तरक्की की जो संभावनाएं हैं, चूंकि भारत की कुंडली का जो सबसे मजबूत ग्रह है वो सैटर्न है, शनि है, और शनि बहुत प्रबल होगा दो हज़ार बीस के जनवरी से। इसलिए अगर हम मोटे तौर पे देखें तो हमारे देश को जो अंतर्राष्ट्रीय प्रतिष्ठा मिलने वाली है, जो विश्व गुरु बनने का खिताब मिलने वाला है, वो दो हज़ार बीस जनवरी के बाद मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। तो एक बार फिर से आप तमाम दर्शकों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। मुझे दीजिए इजाजत।